दिल वाले दुलहनिया ले जाएंगे कभी खुशी कभी गम और माई नेम इस खान जैसी बहतरिन फिल्मों में चार चान लगाने वाली काजोल आज कुन पच्चास साल की हो चुकी है काजोल को इंडरिस्टी की सबसे मुफट और विंदास एक्ट्रेस कहा जाता है काजोल कभी अपनी मात तनुजा की तरह हिरोई नहीं बनना चाती थी लेकिन इसकूल की छुट्टियों की बोरियत ने उन्हें फिल्मों से जोड़ दिया मज़दर बात तो यह है कि काजोल को उनकी पहली फिल्म किसमत से मिली थी उनका अपनी दोस्त के फोटो शूट के सिलसले में स्टूडियो जाना हुआ था जहां उन्होंने जबजस्ती मेक अप कर उनकी तस्वीरे क्लिक कर ली गई कुछ-कुछ होता है कि शूटिंग के दोरान काजोल के साथ बड़ा हदसा हुआ था दरसल एक सीन के लिए उन्हें शारुक के साथ साथ साइकल चलाते वे उन्हें छेड़ना था काजोल शौट दे रही थी कि वो चलती साइकल से मूँ के बल नीचे गिरी और बेहोश हो गई जब काजोल उठी तो उनकी याद़ास चाच चुकी थी न वो खुद को पहचान रही थी न शारुक करन और दूसरे लोगों को करन जोहर ने तुरंत अजे देवगन को इस बात की जानकरी दी और उनकी काजोल से बात कराई जब काजोल ने अजे की आवाज सुनी तो उनकी आद़ास धीरे धीरे वापिस आने लगी करन जोर को हमेशा से ही लगता था कि काजोल फिल्म कभी खुशी कभी गम में काम करने के लिए राजी नहीं होगी ऐसे में उन्होंने काजोल की जगा फिल्म का आफर एश्वराय राय को देने का मन बना लिया उसी पीच एक दिन करन की मुलाकात काजोल से हुई जब करणने बातों ही बातों में उन्हें फिल्म की स्टोरी सुनाई तो काजोल की आखे नम हो गई काजोल को इतनी पसंद आई कि उन्होंने तुरंत फिल्म करने के लिए हामी भर दी फिल्म जबल जस्त हेट रही कभी खुशी कभी गम की शूटिंग करते वे काजोल प्रेगनेंट थी जब फिल्म रिलीस हुई तो हर कोई खुशिया मना रहा था लेकिन काजोल के लिए जिंदगी का सबसे मुश्किल समय था फिल्म रिलीस के बाद काजोल का मिस्केरेच हो गया वो कई दिनों तक अस्पताल में भरती रही थी परिवार के लिए काजोल ने फिल्मों से ब्रेक ले लिया कभी खुशी कभी गम के सेट पर हुए हादसे के बाद काजोल ने फिल्मों से ब्रेक ले लिया इसी के साथ बने रहे हैं राजनमा दुनिया के साथ धनेवा